Hello viewers, welcome to my show Dr. Minoo's Show. हाजिर हूँ आज एक और नई एपिसोड के साथ जो कि बहुत ख़ास है। ख़ास इसलिए क्योंकि हर एपिसोड में मैं आपसे आपको मिलवाती हूँ डॉक्टर्स से, experts जो फिटनेस के हैं, हेल्थ के हैं, लेकिन इन सब को चलाने वाले, इन सब की फिटनेस का ख्याल रखने वाले जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन उनसे आज मैं आपको रूबरू कराने वाली हूँ, क्योंकि इन सब ऑर्गेनाइजेशंस को, बिजनेस एंटरप्रेन्योर्स को जो हेल्थ केयर में डील करते हैं, उनको चलाते हैं फिनेंसेस, पैसा। जी हाँ, पैसे के बिना तो काम नहीं होता ना। हेल्थ केयर एंटरप्रेन्योर्स अक्सर अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए, ग्रो करने के लिए प्लान करते हैं, उनका विजन भी होता है, लेकिन एक जगह पर वो आके अटक जाते हैं जब आती है फंडिंग की बारी और वहाँ ज़रूरत पड़ती है ऐसे लोगों की जो उनको फंड करें। आज मैं जिनसे आपको मिलाने वाली हूँ वो हैं Dr. Sumit Aggarwal, जो कि को फाउंडर और चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हैं आर्यव्रत अपॉर्चुनिटी फंड की। ये एक हेल्थ केयर बेस्ड फंड है। Welcome to the show Dr. Sumit Aggarwal, nice to have you here.
Thanks Dr. Minoo, thanks thanks for having me here.
So Dr. Sumit Aggarwal, सबसे पहले आप अपनी जर्नी के बारे में हमारे व्यूअर्स को कुछ बताइए।
Uh, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपने पूछा है मेरे से। सो, मेरी जर्नी मतलब I was raised in Jammu and Kashmir, तो उसके बाद मैंने अपनी जो स्टडीज़ हैं वो अक्रॉस द ग्लोब कंप्लीट करी हैं। सो, मैं doctorate business management and finance में हूँ। मैंने अपना जो करियर है वो कॉर्पोरेट्स के साथ स्टार्ट किया, predominantly into the management consulting. So I stayed there for good fifteen seventeen years. उसके बाद मैंने अपनी एक consulting firm consulting firm found करी and with a vision to offer a qualitative qualitative consulting and capital access to the to the ecosystem which was mushrooming here in India.
Okay
तो
ओके Dr. Agarwal, आपका ये जो फंड है, uh, जो आपने the one you have found, Aryavrat opportunity fund, मैं समझती हूँ this is basically for the health care business owners, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा मेरे व्यूअर्स को बताएँ।
हाँ, ये आर्यव्रत अपॉर्चुनिटी फंड एक india का सबसे पहला ग्रोथ इक्विटी फंड है। सो ग्रोथ इक्विटी फंड का सबसे पहले तो मतलब हम समझते हैं, आपके पास दो टाइप के फंड्स हैं, एक प्राइवेट इक्विटी बोलते हैं और एक वेंचर कैपिटल बोलते हैं।
Okay okay
Private equity fund bigger fund है और उसका मतलब है कि वो कंप्लीट ओनरशिप लेता है एक पर्टिकुलर बिजनेस की, और वेंचर कैपिटल माइनॉरिटी स्टेक लेके कैपिटल एक्सेस देता है बिजनेसेस को।
okay
सो, ये हिंदुस्तान का सबसे पहले ग्रोथ इक्विटी फंड है, जिसका मतलब ये है कि हम पैसा तो दे रहे हैं बिजनेस को, we are funding that business, और on on the other hand we are also incubating that business. It means हम हम ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहे हैं कि ये पर्टिकुलर बिजनेस बहुत अच्छी तरह से मार्केट लीडर बने।
Okay. Okay.
और आर्यव्रत अपॉर्चुनिटी फंड एक हेल्थ केयर फोकस्ड फंड है। We are we have actually allocated close to seventy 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 five percent of the corpus towards the health care businesses. जब हम हेल्थ केयर बिजनेसेस की बात करते हैं तो हेल्थ केयर में जो हमारी थीसिस में मेंशन किया है वो बिजनेस में बहुत एक बहुत इंटरेस्टिंग टर्म है, उसको बोलते हैं फिजिटल।
Okay.
एंड फिजिटल का मतलब है फिजिकल एंड डिजिटल।
Okay.
सो इसका मतलब है कि हम लोग फिजिकल बिजनेसेस को भी इन्वेस्ट करेंगे, हम डिजिटल बिजनेसेस को भी इन्वेस्ट करेंगे और हम हाइब्रिड बिजनेसेस को भी इन्वेस्ट करेंगे जो कि हेल्थ केयर में।
Okay.
और जो पहले अंडरस्टैंड करते हैं कि फिजिकल बिजनेसेस क्या है हेल्थ केयर में।
जी जी।
सबसे पहले अंडरस्टैंड सबसे पहले वो wanted to understand what exactly is the physical business. जितना भी आप फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हेल्थ केयर का देखते हो, हॉस्पिटल्स, क्लिनिक्स, ये सब फिजिकल फिजिकल बिजनेसेस हैं जहाँ पर आपका फिजिकल इंटरवेंशन है।
ओके। जी।
और दूसरी साइड आप जो आजकल देख रहे हो, there are lot many companies which have come down, you know, Pharm Easy, Netmeds, ये सारे डिजिटल बिजनेसेस हैं।
जी।
प्रैक्टो प्रैक्टो आया, काफ़ी काफ़ी डिजिटल बिजनेसेस आज के टाइम में हेल्थ केयर में आए हैं, तो वो डिजिटल बिजनेसेस हैं।
ओके। जी।
और कुछ ऐसे बिजनेसेस हैं जो कि फिजिकल भी हैं और डिजिटल भी हैं।
हम्म। ओके।
सो वो हाइब्रिड बिजनेस बन जाता है हेल्थ केयर में। कि इसका मतलब है कि एक अगर एक हॉस्पिटल है, अगर आप देखो एक हॉस्पिटल एक फिजिकल कंसल्टेशंस ले रहा है और थोड़ी देर के बाद उसने टेक अपने टेक्नोलॉजी इंटरवेंशन के साथ वर्चुअल कंसल्टेंट्स कंसल्टेशंस भी लेना स्टार्ट कर दी अपने पेशेंट्स को, तो वो एक हाइब्रिड बिजनेस बन गया।
जी। हम्म। हम्म। जी जी जी। जी। ओके।
तो this these are the right set of businesses where we wanted to keep our investments in.
Okay. तो मैं समझती हूँ, जैसे मैं भी एक बिज़नेस ओनर हूँ, मैं भी एक doctor हूँ, और अ, मान लीजिए जैसे मैं अपनी एक प्रोडक्ट रेंज ला रही हूँ स्किन केयर की, तो क्या आप मुझे भी इसमें कुछ हेल्प कर सकते हैं?
हाँ जी, हाँ जी। अ, ज- मुझे अ, मुझे ऐसा लगता है कि जो आप जितनी भी मेरी आपके साथ डिस्कशन हुई है in the past as well, जो आपका बिजनेस है उसका बहुत अच्छा नरेटिव है wellness के लिए।
जी।
और अगर आज हम लोग देखें तो वर्ल्ड, पूरे इंटायर वर्ल्ड में हेल्थ केयर जो है वो ट्रांसफॉर्म हो रहा है। You know, initially, I won't I won't say initially, at this moment if you gonna probably see the world healthcare is a, in a reactive mode. उसका क्या मतलब है?
जी।
उसका मतलब है कि आपका कोई इंसिडेंट होता है, आपको कोई ज़रूरत पड़ती है, आपको कोई पेन हो रही है, तब आप हेल्थ केयर को एक्सेस करोगे।
हम्म। करेक्ट। सिम्टम्स जब तक नहीं आते हम समझते हैं हम ठीक चल रहे हैं।
ठीक है जी, हाँ बिल्कुल ठीक चल रहे हो।
हम्म।
और अगर आज आप देखो तो there are so many deaths which are happening there there in the gyms.
You know, news में आप सब कुछ देख रहे हो कि एक बहुत अच्छा एब्सोल्युटली फिट इंसान जिम जाता है घर से, वहाँ पर उसको कार्डियक अरेस्ट हो जाता है and dies there, right?
जी जी जी। या
What it means? It means there is definitely a lack of proactive health care और predictive health care.
करेक्ट।
कि उसको लगता है कि वो बिल्कुल ठीक है पर वो है नहीं, ठीक है?
हम्म। जी जी।
तो वर्ल्ड जो है रिएक्टिव हेल्थ केयर में है और ये ट्रांसफॉर्म अपने आप को कर रहा है proactive and predictive health care side. जब प्रोएक्टिव हेल्थ केयर की हम लोग बात करते हैं तो wellness predominantly comes down into the proactive health care.
जी।
इसका मतलब यह है कि आप अपने लाइफस्टाइल और अपनी wellness नीड्स को प्रोएक्टिव प्रोएक्टिवली केटर करते हो। और प्रिडिक्टिव हेल्थ केयर का मतलब है आज के टाइम में there are lot many businesses और lot many technologies, lot many innovations which are coming down into the predictive health care.
जी।
अगर आप जीनोमिक्स को बोलो तो if you gonna probably see with the help of help with the help of tech intervention, genomics आज के टाइम में एक प्रिडिक्टिव हेल्थ केयर के लिए बहुत अच्छा टूल, बहुत अच्छा बहुत अच्छा डेटा आपको दे सकता है। इसका मतलब यह है कि आप अगर जीन को स्टडी करते हो through genomics with a lot, it is it is in a position to give you a lot of data, and that data is actually being used in order to predict that आपका मोर्टेलिटी क्या होगा, आपको फ्यूचर में कौन सी बीमारी का रिस्क है, किस पर्टिकुलर किस कित और उस कितना क्रिटिकल है, कितना रिस्क हाई है। तो ये सारा आपका predictive health predictive health care. So wellness में हम डेफिनेटली आपको कैपिटल एक्सेस दे सकते हैं। wellness एक बहुत बड़ा यूज केस है। अगर आज अगर आप मार्केट देखो पूरे ग्लोब में कुछ क्लोज टू फोर ट्रिलियन डॉलर की मार्केट बन गई है, and it is biggest, it is bigger than the economy of India. If you can probably see the economy of India, it's close to three trillion U S D now. We are we are the fifth largest economy of the world, right? And total wellness market is 4 trillion U S D, which is which means it is biggest than the fifth largest economy of the world, right?
जी जी।
तो ये बहुत बड़ा एरिया है। There are lot many investments uh, which are coming down, and we are also very excited to fund these kind of businesses.
Okay. Doctor Agarwal, आपने बताया कि आप बिजनेस ओनर्स को, जैसे जिनको सपोर्ट करते हो, उनको ग्रो करने में भी हेल्प करते हो, तो वो किस तरीके से करते हो?
देखो, आजकल की इकोनॉमी में according to the kind of limited capabilities I have, मुझे ये चीज़ का तो पता चल गया कि तीन चीज़ें एक किसी भी बिजनेस को सक्सेसफुल करने के लिए चाहिए। एक है कैपिटल यानी पैसा, दूसरा है टैलेंट, यानी कि पीपल, क्वालिटेटिव टैलेंट, और तीसरा है टेक्नोलॉजी या प्रोसेस मेथड टूल्स।
हम्म। ठीक। ठीक है। करेक्ट।
ठीक है, अगर आपके पास ये तीन अच्छे हैं, ये मेरा एक फ्रेमवर्क बनाया हुआ है कोई भी इन्वेस्टमेंट को, अ, कोई भी इन्वेस्टमेंट को वैलिडेट करने के लिए। So I say talent, technology and capital.
ठीक है।
तो according to the kind of experience what I have, I always say talent, capital and technology, process method tools, ये तीन चीज़ें किसी भी बिजनेस को सक्सेसफुल कर सकती हैं।
ठीक है।
आपके पास राइट टैलेंट हो, आपके पास राइट कैपिटल हो और राइट डिसिप्लिन हो उस पर्टिकुलर पैसे को खर्च करने का और उस टैलेंट को यूटिलाइज करने का, वो आता है प्रोसेस।
हम्म। ठीक है।
तो जो, अ, आपका जो ये क्वेश्चन है कैसे ग्रो करते हो, हम ये लोग ये तीनों चीज़ें देते हैं। तो हम कैपिटल एक्सेस भी देते हैं, but we also make sure कि उसके पास एक राइट टैलेंट भी है।
अच्छा, ओके। Okay.
We also construct very good board. If we have to bring on some, some one of the best talents from the grow, globe, we are in a position to do it. अब हेल्थ केयर में क्या चैलेंजेस हैं? आप हेल्थ केयर कंसल्टेंट तो बहुत अच्छा है, बट उसके पास सी एफ ओ अच्छा नहीं है, एक फाइनेंशियल कंसल्टेंट अच्छा नहीं है, और उसके पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि एक फाइनेंशियल कंसल्टेंट को मार्केट प्राइस के जितना वो पैसे दे सके।
ठीक है।
ठीक है, अब उसके पास एक अपने पर्टिकुलर बिजनेस को brand करने के लिए कोई सी एम ओ नहीं है, चीफ मार्केटिंग ऑफिसर नहीं है।
ठीक है। ठीक।
ठीक है, तो ये हो गया टैलेंट। तो हम उनको शेयर टैलेंट कैपेबिलिटीज़ भी दे सक-, दे सकते हैं। तो एक तो शेयर टैलेंट कैपेबिलिटीज़ भी हम लोगों ने दे दी, हमने कैपिटल एक्सेस भी दे दिया, और वर्ल्ड में जो सबसे बेस्ट प्रोसेसेस हैं इस पर्टिकुलर सेक्टर में, हेल्थ केयर के सेक्टर में, उस पर्टिकुलर बिजनेस में, वो भी हम डिप्लॉय करते हैं उसी टैलेंट के अकॉर्डिंगली।
अच्छा। ओके।
सो ये हम लोगों की एक मेथोडोलॉजी है। By this we are in a position to grow a business. अगर आपको भी अगर ग्रो अपना बिजनेस करना है तो मैं आपको यही बोलूँगा, आप तो कर ही रहे हो, पर आप अकेले तो सब कुछ नहीं कर सकते।
जी। जी, जी, जी।
आपको एक अच्छा चीफ मार्केटिंग ऑफिसर चाहिए होगा, एटलीस्ट कोई आपको हेल्प कर सके।
करेक्ट।
आपको कोई अच्छा, अ, रेवेन्यू ऑफिसर चाहिए होगा जो आपके कम से कम पैसे फंड को मैनेज कर सके।
करेक्ट।
आपको अच्छी सेल्स टीम चाहिए होगी जो आपके प्रोडक्ट को सेल्स करे। अब आज के टाइम में अगर आपको बिजनेस ये करना है तो आपका जो टॉप है, जो आपका जो लीडरशिप है, वो इतनी हैवी हो जाएगी कि आपके पास पैसे ही नहीं है कि उनकी सैलरीज दे सको।
जी। जी।
तो वहाँ पर हम लोग लेके आते हैं, हम लोग एक अच्छी लीडरशिप आपको देते हैं और इसीलिए आपका बिजनेस जो है, we got to make sure that you grows absolutely to the pinnacle और whatever the kind of vision you have set up for yourself.
जी, जी। जी, जी, बहुत अच्छा।
हाँ जी,
अ, डॉक्टर अग्रवाल, अ, मैं अपनी मेडिकल फ्रेटर्निटी की बात करूँ अगर तो जैसे कोई योगाप्रेन्योर है, कोई wellness एक्सपर्ट है, नेचुरोपैथ्स है, डॉक्टर्स हैं, इन सबको कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम आती ही है फंड्स की, क्योंकि एम्बिशन तो सबका ही होता है ग्रो करना, एक्सपैंड करना, पर कहीं ना कहीं इस जगह पे आके रुक जाते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
और जैसे आपने बताया, आप और चीज़ों में भी हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं ग्रो करने के लिए।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
So that is actually very good, but the idea is what is the process? I mean, कोई भी आपके पास आएगा तो आप किसी को भी चेक तो नहीं काट के दे देंगे ना, there has to be a process. कौन है जो, which is the profile that is apt for this?
हाँ, I mean this is also very interesting question. Process, we are highly compliant company, okay, and हम लोगों का प्रोसेस बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट और बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है।
ओके।
इनिशियली हम लोग ये चेक करते हैं कि आप जो प्रोफाइल ऑफ अ एंटरप्रेन्योर क्या है, मतलब उसका एकेडमिक्स क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, उसकी नॉलेज क्या है और उसका विजन क्या है, कि मतलब वो विजन उसका लॉन्ग टर्म विजन है या ट्रांजेक्टरी शॉर्ट टर्म विजन है, ठीक है।
जी। ठीक। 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 Okay.
ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है हम लोगों के लिए। दूसरा, हम लोग ये चेक करते हैं जिस पर्टिकुलर सेक्टर में वो पैसा डालना चाह रहा है, जिस पर्टिकुलर बिजनेस उसका सेक्टर है, वो मार्केट के साथ अलाइंड भी है या नहीं है। तो आज मैं कहीं पुराने बिजनेसेस में पैसा डालना चाहूँ, you know, नहीं, if I start pouring my money into the businesses which are absolutely dead, you know, मेरी एबिलिटी है या मेरा बायस है कि मेरे को वही बस बिजनेस करना है क्योंकि मेरे को वो आता है, मैंने वो सीखा था बीस साल पहले, तो ऐसे तो नहीं चलेगा।
Correct. Correct, correct. Got it, got it. Correct, correct. नहीं चलेगा।
तो उस पर्टिकुलर बिजनेस का आज की इकॉनमी, आज का सेक्टर, आज के, आज की नीड्स को एड्रेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
ओके, ठीक है।
और उसके बाद उसमें एक अच्छी स्केलेबिलिटी हो कि एक कोई भी प्रॉब्लम को जो वो एड्रेस कर रहा है वो एक मास प्रॉब्लम हो, बिगर लेवल की प्रॉब्लम हो, बिगर लेवल की प्रॉब्लम है, मतलब सिर्फ बहुत ज़्यादा छोटी प्रॉब्लम ना हो, प्रॉब्लम एट स्केल हो जो भी वो सोच रहा है।
मैं समझ गई। जी, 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 जी। ओके।
तो ये दो चार चीज़ों का हम लोगों का प्रोसेस है और उसके लिए थोड़ी सी डॉक्यूमेंटेशन है, और वो डॉक्यूमेंटेशन है हम लोगों का अपना एक वैलिडेशन मेथोडोलॉजी है, और वैलिडेशन अगर ठीक हो जाती है तो probably within thirty to forty days we are in a position to definitely write the cheque for that particular individual.
जी। okay. Doctor Agarwal, मान लीजिए आपने किसी कंपनी को ओन किया, उसका पूरा ग्रोथ इंजन तैयार किया और सारा सपोर्ट सब कुछ किया, बट किसी तरीके से वो टेक ऑफ नहीं हो पाया और जो आपने सोचा था, जो आपका भी विजन था, डेफिनेटली आपका विजन भी तो साथ जुड़ा उन, उनके साथ, और वो वैसा नहीं हुआ जैसे आपने एक्सपेक्ट किया था, and the and the company is not even in a position to pay you back.
हाँ जी, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली, हाँ जी,
ऐसे केसेस भी तो होते हैं, जब कुछ नया स्टार्टअप है तो ऐसा भी हो सकता है, तब आप क्या करेंगे?
हाँ, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है और मुझे ऐसा लगता है कि सबको इसका पता भी होना चाहिए।
जी।
तो इस क्वेश्चन को मैं ऐसे एड्रेस करूँगा, जैसे हम लोगों की जो मनी है वो एक पोर्टफोलियो की तरह मैनेज होती है, मतलब एक बिजनेस वेंचर को हम लोग नहीं देखते, तो ये एक पोर्टफोलियो की तरह मैनेज होती है कि हमने पंद्रह बीस कंपनियों में पैसा लगाया हुआ है, we have put in our money into the fifteen company, तो that becomes our portfolio.
ओके। ठीक है। Okay.
और उसमें जितना भी रिस्क मिटिगेशन है, जितनी भी रिस्क अजम्पशन है, जितना भी रिस्क प्रिडिक्शन है, वो हम लोगों ने डेफिनेटली करा हुआ है, ठीक है।
हम्म। ओके।
पर कोई ऐसी अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन आ जाती है जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो उस पॉइंट इन टाइम पे हम अपनी, अपनी जो इन्वेस्टमेंट्स को डेफिनेटली एक हाई रिस्क डिप्लॉयमेंट बोल सकते हैं कि मतलब ये है कि सम अनकंट्रोलेबल एरिया से हमें रिटर्न्स नहीं आ सकती, तो that point in time we have to forgo our investments for sure. But ऐसा नहीं है कि मतलब जैसे बैंक ने पैसा दिया है और कलेक्शंस के लिए हम उनके घर बैठ जाएंगे।
अच्छा।
आपने देखा होगा नॉर्मली कलेक्शंस कैसे होता है, यू नो न्यूसेंस कॉल्स आना स्टार्ट हो जाती हैं, कोई उसकी गाड़ी उठा के ले जाता है, कोई कोई उसका घर के लिए आ जाते हैं कौन से, है ना।
हाँ, बिल्कुल। जी, जी, जी। जी, जी, जी। बाउंसर्स आ जाते हैं।
मतलब ऐसा नहीं है, हम लोग बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट, कंप्लायंट, और हमें ये पता है कि हमारी जो इन्वेस्टमेंट है हाई रिस्क इन्वेस्टमेंट व्हीकल के थ्रू आ रही है और उसका सारा रिस्क हमारे पे है, हम लोग सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं।
जी।
दैट इज़ द रीज़न मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि हमने टैलेंट भी उसको दिया है, कैपिटल भी हम लोगों ने दिया, राइट प्रोसेस मेथड टूल भी दिए, बट कुछ अन अनप्रडिक्टेबल अनफेवरेबल सिचुएशंस आ ही सकती हैं, जैसे कोविड आ गया, हमें नहीं पता, भूचाल आ गया, नहीं पता, तो भी उसको मैनेज करने के लिए हमारे पास बहुत अच्छे कंसल्टेंट्स हैं, बहुत अच्छा टैलेंट है, जिसको बिजनेस कंटिन्यूटी मैनेजमेंट बोलते हैं, हम करते हैं उसको।
जी, जी। करेक्ट। करेक्ट, करेक्ट। हम्म। हम्म। ओके।
पर मुझे ऐसा लगता है कि हम घर पे नहीं बैठते किसी को, तो सारा रिस्क हमारा है, all the risk and onus lies on.
जी। जी, जी, ji.
अगर उसके फ्रूट्स भी रीप करने हैं तो हमें करने हैं, और उसका रिस्क भी लेना है तो हमें लेना है।
करेक्ट। जी। तो डॉक्टर अग्रवाल, आपका टिकट साइज़ कितना बड़ा हो सकता है या मैं कहूँ कितना छोटा हो सकता है?
ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। देखो आ, हमारे पास क्या होता है कि हम एक फंड हैं, ठीक है, और हम लोगों का जो फंड है उसमें एक टिकट साइज को स्पेसिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो एक कंप्लायंस की नीड है, and that is called the investment thesis.
जी।
और इस पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर फंड जो आर्यव्रत अपॉर्चुनिटी फंड की बात कर रहे हैं, तो उस पर्टिकुलर थीसिस में हमने लिखा है एक राइट सेट ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है टू मिलियन यूएसडी से सेवन मिलियन यूएसडी है। टू मिलियन यूएसडी का मतलब जो भी आज डॉलर रेट है पंद्रह सोलह करोड़ से लेके जो भी आपका फिफ्टी सिक्स सिक्सटी करोड़ रुपीस का जो है टिकट साइज है, इतनी किसी की नीड है तो हम लोग ये नीड को पूरा कर सकते हैं, ठीक है।
हम्म। ओके।
अब क्या होता है, कुछ बिजनेसेस की जो नीड है इससे कम है, जैसे फॉर एग्जांपल आपका अपना बिजनेस है, तो आपको मैं ये बोलता हूँ कि आपको दो मिलियन यूएसडी नहीं चाहिए, you don't need two million USD at this point time.
जी। हम्म। जी।
There is a probability आपको एक करोड़ चाहिए, दो करोड़ चाहिए, आपको पंद्रह करोड़ नहीं चाहिए।
ठीक है।
तो उस पॉइंट इन टाइम पे हमारे पास कुछ सेट ऑफ इन्वेस्टर्स हैं, अगर हमें बिजनेस अच्छा लग जाता है तो वो हम लोग स्मॉल इन्वेस्टमेंट्स के लिए वो इन्वेस्टर्स को प्लग इन कर देते हैं, तो हम खुद नहीं इन्वेस्ट करते या हम को इन्वेस्टमेंट में आ जाते हैं।
ओके।
हम हमें हम हम हमें ये लगता है कि ये बिज़नेस अच्छा है कि हम इसको अपनी ये वॉच लिस्ट के ऊपर रखें, जब ये थोड़े से बड़े हो जाएंगे, जब इनकी थोड़ी सी नीड बढ़ जाएगी पैसे की, तब हम पैसे दे देंगे।
ओके। ओके।
तो we will gonna plug in the small set of investor जिनका इससे टिकट साइज छोटा है, they will pour the money and we will keep those businesses on our watch list.
Okay.
Similarly अब किसी बिजनेस का जो टिकट साइज है वो बड़ा है हमसे, ठीक है, अब वो सेवन मिलियन यूएसडी में फिट नहीं हो रहा, अब उसको ज़्यादा पैसे चाहिए, हमसे ज़्यादा पैसे चाहिए, पर हम लोगों हम लोगों को बिजनेस बहुत अच्छा लगा।
ओके। जी।
अच्छा इन टर्म्स कि वो हमारे जो भी क्राइटेरियाज में फिट कर रहा है, सिर्फ कैपिटल की तरफ फिट नहीं कर रहा कि मतलब we don't have thesis में हमने लिखा है कि हम इससे ज़्यादा पैसे नहीं डालेंगे।
क्राइटेरिया मैच कर रहा है। जी। ठीक।
तो उस पॉइंट इन टाइम में हम क्या करते हैं, हम को इन्वेस्टर्स ढूंढते हैं कि को इन्वेस्टर्स जो हैं वो कोई इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी हो सकता है, कोई बड़ी फर्म हो सकती है जो हमारे साथ आए, जिसको हम ये बोलें कि हमारे साथ आप इसमें इन्वेस्ट कर लो।
ओके। ठीक, ठीक, ठीक।
तो हम फिर फिर क्या करते हैं, अपनी पार्टनरशिप्स को लेवरेज करते हैं, अपनी जो भी हमारा पार्टनर नेटवर्क है तो मिल के इन्वेस्ट कर देते हैं।
गॉट it.
कोई अच्छा बिजनेस है तो हम उसको छोड़ते नहीं है कि सिर्फ हमारा ये टिकट साइज़ है, अगर कम पैसे चाहिए तो तो हमने इसको फोरगो कर दिया, या ज़्यादा पैसे चाहिए तो भी हम नहीं डालेंगे।
जी।
अगर अच्छा बिजनेस है तो हम कुछ ना कुछ डेफिनेटली करेंगे।
जी।
ठीक है जी।
अ, डॉक्टर अग्रवाल, अभी आपने बताया जैसे छोटा इन्वेस्टमेंट अगर है तो आप किसी और से स्पॉन्सर करा देते हो और आप उसको अपनी वॉच लिस्ट में रखते हैं। तो सिर्फ वॉच लिस्ट में रखते हैं या बाकी के अ, जो आप अ, और फैसिलिटीज़ दे रहे थे जब आप इन्वेस्ट करते हैं, जैसे कि उनको ग्रोथ में हेल्प करते हैं, वो सब भी वहाँ से प्रोवाइड होता है या फिर सिर्फ इन्वेस्टमेंट मिलती है?
देखो, उस टाइम पे सिर्फ इन्वेस्टमेंट मिलेगी।
हम्म।
जब तक हम लोग उस पर्टिकुलर बिजनेस में इन्वेस्ट नहीं करते तब तक वो हम लोगों के जो सेट ऑफ सर्विसेज हैं, सर्विसेज बोल लो आप, इंक्यूबेशन बोल लो, कुछ भी है जो ग्रोथ के लिए हम जो भी करते हैं उस पर्टिकुलर बिजनेस को सक्सेसफुल करने के, तब तक वो नहीं स्टार्ट होंगी, क्योंकि वो लॉजिकली कनेक्ट नहीं होता कि हम सिर्फ उसको देख रहे हैं।
हम्म। जी। जी। अच्छा।
हम हम डेफिनेटली देख रहे हैं कि ये ग्रो कर रहा है, एक ठीक तरह से ग्रो कर रहा है, क्योंकि पैसे पैसे उसने लिए हैं तो फाइनेंशियल डिसिप्लिन है कंपनी में ठीक तरह से जिस पर्टिकुलर एरिया के लिए।
जी। हाँ, ठीक है।
तो सिर्फ हम लोग उस टाइम पे सिर्फ वॉच लिस्ट पे रखते हैं, टाइम टू टाइम मीटिंग ज़रूर करते हैं कि तुम्हारी ग्रोथ कितने क्या हो रही है इस पॉइंट इन टाइम।
जी, कंसल्टेशन देते हैं उनको।
हम मतलब हाँ, उनसे ज़रूर हम लोग मिलते ज़रूर हैं या उनसे डिस्कशन ज़रूर करते हैं कि हम लोग इंटरेस्टेड हैं आपके बिजनेस में, आप इस लेवल तक पहुंच जाओ, हम हम आपको इन्वेस्ट कर देंगे।
जी। हम्म। ठीक है। जी, जी, जी।
ठीक है जी।
जी। तो डॉक्टर अग्रवाल, जो मैं आपकी बातों से समझ पा रही हूँ, आप स्टार्टअप फंडिंग के बहुत क्लोज हैं, पर स्टार्टअप फंडिंग तो नहीं कर रहे हैं आप।
अच्छा।
तो किस तरीके से आप स्टार्टअप फंडिंग से डिफरेंट हैं?
हाँ, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला, हम एक ग्रोथ इक्विटी फंड है। सो ग्रोथ इक्विटी फंड एक हाइब्रिड है वेंचर कैपिटल और प्राइवेट इक्विटी का।
हम्म।
स्टार्टअप फंडिंग जो है लॉजिकली वेंचर कैपिटल करता है, ठीक है, और हम वेंचर कैपिटल की तरह नहीं चलते, क्योंकि वेंचर कैपिटल जो है बहुत अर्ली स्टेज में पैसे डालता है और एक बहुत हाई बर्न मॉडल भी है।
हम्म।
अगर आपने देखा होगा पिछले कई सालों से जितने भी बिजनेसेस में वेंचर कैपिटल ने पैसा डाला है वो एक बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस एक्सपेक्ट करता है उस पर्टिकुलर बिजनेस से, बहुत एक्सपेक्टेशंस एक्सपेक्ट करता है, और वो बहुत ज़्यादा लिबरल भी हैं अपनी इन्वेस्टमेंट्स के साथ, बिकॉज ठीक है, but we are very conservative in our approach, we are very conservative.
ओके। जी।
मैं हमेशा बहुत मतलब ये बढ़ा चढ़ा के बोलता हूँ कि हम लोग एक कॉन्जर्वेटिव फंड है, हम बहुत ज़्यादा इलास्टिक, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल फंड नहीं है।
ओके।
हमारी जो अपनी मेथोडोलॉजी है हम उसको बिल्कुल एथिकली फॉलो करते हैं और हम लोग स्टार्टअप फंडिंग से बहुत ज़्यादा डिफरेंट हैं, क्योंकि स्टार्टअप स्टार्टअप फंडिंग में एक हाई बर्न मॉडल हो जाता है, आप जितना मर्जी पैसा डाल रहे हो, जला रहे हो, कुछ कर रहे हो।
हम्म।
तो हम लोग ये एक फालतू का पैसा जो जलाने की आदत पड़ गई है हिंदुस्तान के स्टार्टअप सिस्टम को, हम उससे बहुत ज़्यादा दूर हैं, हम उससे बहुत ज़्यादा दूर हैं।
हम्म। ओके ओके।
तो हमारा सिर्फ फोकस है कि हम एक अच्छा अच्छी इन्वेस्टमेंट करें एक अच्छे बिजनेस में और इसको बहुत अच्छा बनाएं, ना कि अपने इन्वेस्टर्स का पैसा जलाएं, क्योंकि हम लोगों को भी इन्वेस्टर्स ने पैसा दिया होता है।
जी जी।
We have also got the LPs, limited partners हैं, वो हम लोगों हम लोगों को इन्वेस्टमेंट करने के लिए ये लिबर्टी देते हैं कि we we have this money and you can probably deploy this money into the right opportunities.
करेक्ट। हम्म हम्म। जी।
तो हम लोग काफ़ी डिफरेंट हैं, हम वो कंजर्वेटिव, अगर मतलब एक सिंपल सिंपल भाषा में बोलना चाहो आप, तो उनकी फंडिंग थोड़ी सी लिबरल है और हम बहुत कॉन्जर्वेटिव हैं।
जी। ओके, ठीक है डॉक्टर अग्रवाल, यहाँ मैं आपको अपने व्यूअर्स के लिए एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगी। अ, किस तरह के हेल्थ केयर इंडस्ट्री आपको अप्रोच करे जहाँ पर आप उनको उनको रेडीली उनको फंडिंग हो सकती है? और दूसरा, आपने अभी कहा था कुछ लोग आपके पास आते हैं, उनका टिकट साइज़ बहुत छोटा है जिनको आप फंड नहीं करते, पर आपको वो उनका बिजनेस अच्छा लगता है, उनका बिजनेस मॉडल अच्छा लगता है, तो आप उनको अपनी वॉच लिस्ट में रखते हैं। वो कौन सी कैटेगरी है?
हम्म, दो क्वेश्चन हैं, ठीक है। इधर पहला क्वेश्चन मैं आपका ऐसे एड्रेस करता हूँ कि जो मैंने बोला कि बिजनेसेस बहुत अच्छे लगते हैं, ठीक है, तो अच्छे जो है ना, मैंने बहुत सब्जेक्टिव टर्म यूज़ किया है, बहुत पर्सनल टर्म यूज़ किया है, ठीक है।
जी।
एंड uh, मुझे ऐसा लगता है कि अच्छे का मतलब ये है, मीनिंग या परिभाषा ये है कि which actually synthesize with our thesis. इसका मतलब है जो कि हमारे क्राइटेरिया जो भी हम लोगों ने लिखा है, जो कि टेम्पलेट है हम लोगों का, जिसका हमारे पास अप्रूवल है फ्रॉम सारे कंप्लायंसेस, चाहे वो गवर्नमेंट ऑफ india है, चाहे सेबी है, चाहे हम लोगों के इन्वेस्टर्स इन्वेस्टर्स हैं, वो उस क्राइटेरिया में जब वो मैच करते हैं वो हमारे लिए अच्छे बिजनेस हो जाते हैं।
हम्म। ओके।
तो अच्छे का मतलब ये नहीं है कि पर्सनली मेरे को अच्छे लग रहे हैं, तो इसका ये मतलब है कि जो मेरे एक टेम्पलेट मेरे मैट्रिक्स के अंदर सिंथेसाइज हो जाते हैं, ठीक है।
ओके। जी जी जी। ओके, ठीक है।
और दूसरा क्वेश्चन क्या था आपका?
दूसरा क्वेश्चन ये था कि जैसे आपने बताया कि कुछ बिजनेस ऐसे हैं, स्टार्टअप्स हैं या स्मॉल स्केल बिजनेसेस हैं जिनको ज़्यादा फंडिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है और उनको आप फंड नहीं करते, आप दूसरे इन्वेस्टर्स से फंड करवाते हैं, लेकिन आप उनको अपनी वॉच लिस्ट में रखते हैं क्योंकि आप सोचते हैं कि कल को ये बिजनेस ग्रो होगा तो हम इन्हें फंड करेंगे, तो वो कौन से बिजनेस होते हैं?
हाँ जी। हम्म। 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 हाँ जी। हाँ जी। तो अब सेक्टोरियल थोड़ी सी बात कर लेते हैं, ठीक है। एक हेल्थ केयर और wellness बहुत वाइड टर्म है, ठीक है।
हम्म।
और जैसे मैंने इनिशियली बोला कि हम लोगों की थीसिस ये बोलती है कि हम फिजिटल बिजनेसेस में पैसे पैसे जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं, करेंगे।
जी।
तो फिजिटल बिजनेस का मैंने ये बोला कि फिजिकल कुछ भी अच्छा बिजनेस है, मतलब वो स्केलेबल होना चाहिए, स्केलेबल होना चाहिए।
जी।
कहने का मतलब है जैसे कि आज के टाइम अगर आप देखो कोई एक फॉर्मेट ओरिएंटेड बिजनेस है, मदर एंड चाइल्ड का एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है।
ठीक है।
सो मदर एंड चाइल्ड एक ऐसा बिजनेस है जो कि डेफिनेटली स्केलेबल है, नीड भी है उसकी, तो वो एक बहुत अच्छा बिजनेस हम लोगों के लिए बन जाता है।
जी।
हमें ऐसा लगता है कि यार कोई एक कोई एक बिजनेस में, इस पर्टिकुलर बिजनेस में ये एबिलिटी है कि ये पूरे india में जा सके, tier one two three remote tier towns में ये बिजनेस जा सकता है क्योंकि नीड है।
जी जी जी।
तो इसका मतलब ये बिजनेस हम लोगों के लिए अच्छा बिजनेस बन गया क्योंकि स्केल है, नीड भी है, सॉल्यूशन भी हो रहा है।
ओके। करेक्ट।
अब क्या चाहिए आपको? अच्छा टैलेंट चाहिए, अच्छा कैपिटल चाहिए और अच्छे आपको प्रोसेसेस वगैरह चाहिए।
ओके।
तो इस पर्टिकुलर बिजनेस में अगर आपने ये तीनों चीज़ें डाली तो मार्केट में ऑलरेडी नीड है, तो आप उसको एक क्वालिटेटिव केयर दे के अच्छी तरह से उस पर्टिकुलर बिजनेस को ग्रो कर सकते हो।
जी। जी जी। जी। Thank you doctor Agarwal, it was really nice, बहुत इन्फॉर्मेटिव और मुझे लगता है मेरे व्यूअर्स को बहुत फ़ायदा होगा आपके यहाँ आने से। Thank you.
Thanks thanks so much for inviting me here. मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे भी ये अच्छा लगा कि मेरे को uh, ये जो इन्फॉर्मेशन है, मुझे ऐसा लगता है कि वाइडर ऑडियंस के पास जानी चाहिए और इससे अगर इस पर्टिकुलर शो से उनका कुछ भी अच्छा हो सके तो they can definitely reach out to me.
जी। जी। या डेफिनेटली।
ठीक है।
तो व्यूअर्स, बहुत टाइम के बाद हमारे शो में एक ऐसी शख्सियत आई है जो हमारे सपनों को साकार कर सकती हैं। मैं चाहूँगी अगर आप इनसे कांटेक्ट करना चाहें, इनके नंबर्स यहाँ पर दिए गए हैं, मेरे नंबर्स भी यहाँ दिए गए हैं। अगर आप मेरे शो में भी आना चाहते हैं या मुझसे कुछ भी बात करना चाहते हैं, कर सकते हैं। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी के साथ। Thank you.
अब जब बिजनेस बढ़ेगा तो ब्रांचेस भी बढ़ेंगी और ब्रांचेस बढ़ेंगी तो बढ़ेगी कंफ्यूजन और गलतियां। अब करें अपने टैली, बिजी या किसी भी अन्य सॉफ्टवेयर को सेंट्रलाइज केवल क्लाउड एक्सेस से। ज़्यादा जानकारी के लिए डायल करें आठ आठ दो छः नौ सात चार सात चार सात।
काश कोई ऐसा टीवी प्रोग्राम हो जहां आपके हुनर के बारे में चर्चा हो। काश कोई ऐसा चैनल हो जो आपको कहे कि प्लीज हमारा शो होस्ट कर दो ना। अब इस काश की दुनिया से निकलिए और हमारे साथ उड़ान भरिए आकाश की, क्योंकि Capital1 TV आपके सपनों को लेकर आया है आपके सामने। फोन उठाएं और डायल करें। बेचारा कंप्यूटर डेटा, कभी इसकी चोरी का डर, तो कभी वायरस अटैक से बिगड़ने का, तो कभी हार्ड डिस्क का क्रैश होना। न जाने क्या क्या सहता है हमारा कंप्यूटर डेटा। पर अब और नहीं, कंप्यूटर डेटा को हरदम रखें सेफ क्लाउड एक्सेस से। ज़्यादा जानकारी के लिए डायल करें 882697474।